नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल मिस्टीरियस लाइफ में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मानव इतिहास की सबसे बड़ी घटना के बारे में, जिस घटना ने मानव जीवन को एक नया मोड़ दिया, जिस घटना के बाद मानव विकास संभव हो पाया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अपने वंशजों के बारे में। अब तक हम यही मानते हैं कि हमारे वंशज बंदरों की प्रजाति थे, पर यह मानना हमारे लिए गलत होगा, क्योंकि शोधकर्ताओं और प्राचीन अंतरिक्ष विचारक यही मानते हैं कि हमारे पूर्वजों का संबंध एलियनों से था। मिस्र से प्राप्त बहुत सारी विशाल खोपड़ियों, जिनका आकार हमारे खोपड़ियों के आकार से डेढ़ गुना ज़्यादा है, उनका विश्लेषण करने पर शोधकर्ताओं ने जो बात बताई वो सच में हमारे कल्पना के परे है। उन शोधकर्ताओं का यही कहना है कि ये प्राप्त सभी खोपड़ियाँ उन प्राचीन मानवों के हैं जिनका संबंध एलियनों से था। वो जब चाहते एलियन उनके पास आ जाते थे और उनके साथ शारीरिक संबंध भी स्थापित करते थे। मिस्र से प्राप्त कई कलाकृतियों में उस विशाल खोपड़ी वाले मानव को भगवान के रूप में दर्शाया गया है, जिनके हाथ में हवा, पानी, आग और मिट्टी इन सभी की शक्तियाँ समाहित थी। उनके पास वो बेशकीमती ज्ञान था जो सृष्टि के विकास में सहायक था। उस बेशकीमती ज्ञान की वजह से ही मिस्र के वासी उन सभी मानवों को देवताओं के रूप में पूजते थे। उनके ज्ञान का सबसे बड़ा उदाहरण मिस्र के पिरामिड है। हमारे आज की टेक्नोलॉजी भी उस तरह की पिरामिड नहीं बना सकती। इन सभी बातों से एक बात तो स्पष्ट है कि हम सभी एलियन के वंशज हैं और यही नासा ने भी कहा है। अगर आपका भी यही मानना है कि हम एलियन के वंशज हैं तो हमें नीचे कमेंट कर बताएं। दोस्तों, ऐसी रहस्यमयी, मनोरंजक एवं ज्ञान से भरी हुई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल मिस्टीरियस लाइफ को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।
Mysterious life. We feel knowledge in your life.